हेलो फ्रेंज आज मैं आपको पताने वाला हूँ आप कैसे जी फाइब एप्लिकेशन में लॉग इन कर सकते हैं Android TV में तो अगर आपकी फायर स्टिक है या फिर MI बॉक्स है या फिर स्मार्ट टीवी है तो उसमें आपकी जी फाइब एप्लिकेशन होगी लेकिन उसको कोई भ करेंगे वेरिफिकेशन कोड के साथ जो आपको Android TV में मिलेंगा आज मैं आपको इस वीडियो में बजाऊंगा तो वीडियो को शुरू से अंतर जरू देखना और वीडियो अच्छे लगए तो लाइक कर देना शेयर कर देना चैनल को सब्स्क्राइब पर देना तो लेस्ट आपको G5 एप को ओपन कर लेना है अगर आपने डाउनलोड नहीं कर रहा है तो यूज डाउनलोड इट फ्राम दा प्ले स्टोर तो यूजस्ट नीग तो सब्सक्राइब आपको करना है जी फाइफ आपको नीची आ गया हो गयी तो आपको इसे ओपन करना है और इंस्टॉ आएगा login करने का तो आप यहां से direct login कर सकते हैं ठीक है और login के बाद यह आपको पात की जा जाए गए वाला तो यहां 3 step दे रखे आपको आपको सबसे पहले क्या करना है जी 5 activate करने के लिए अपने mobile में camera open करना हो और QR code को scan करना है और scan करने के बाद आपको इसमें login करना होगा mobile में and enter आपको यह six code डालने होंगे तो चलते हैं mobile में और इसे scan करते हैं तो mobile में आप किसी भी QR code scanner को open कर सकते हैं जैसे मैं इसे open कर लेता हूँ और इसे मैं टीवी पर scan कराता हूँ तो मैं इसे यहां से scan कराऊंगा तो यहां मुझे एक link मिल जाएगी जिसे मुझे open करना है तो simply guide आपको इस link पर जाना है इस पर click करना है यह browser open करेगा ठीक है और यहां हमें आपको करना क्या है या तो आप login कर सकते है mobile number से या फिर email id से तो आप यहां गूगल से भी login कर सकते है Google की app से तो आप Gmail से भी login कर सकते है जिस्ट आप फुल log Gmail पर click करना है और email id को choose कर लेना है ठीक है और यहां फिर आप यहां mobile number डालके OTP के लिए जनरेट कर सकते हैं तो यहां से यह काम करनी रहा है इसका यह जीमेल वाला तो हम mobile number डालेंगे और यहां से हम OTP जनरेट कराएंगे उसके बाद आपके पास OTP आएगा जिसे आपको यहां fill करना होगा तो OTP आ गया है मेरे पास मैं इसे डाल देता हूँ फटाफट और मैंने OTP डाल दिया है अब इसे मैं verify करता हूँ verify करने के लिए मुझे verify बटन पर क्लिक करना होगा और यहां मेरा यह verify हो रहा है अब गाईज यहां मुझे activation code डालने को बोल रहा है जो TV स्क्रीन पर दिखाए दे रहा है तो जो activate code activation code दे रखका है हमारे यह four times b8a तो मुझे exactly mobile पर डाल देना है तो मैं यहां ही डाल देता बी बी दुवारा से जाते एक बड़ बी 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 और तो यह मेरे साब से हम यहां भी जाना होगा मेरा पर सॉर्री तो यहां से डालते हैं यह six यहां मैं दिखाए नहीं जीरा क्यों ब्लैक थी में रखी है तो बी और बी और यहां ता हमारा क्या है एट एड़ एड़ ठीक है अब इससे अक्टिवेट करेंगे तो आप देखेंगे यह यहां एक्टिवेट हो गया है और ऐसे ही अब ओपी पे एगदम से इक्टिवेट हो जाएगा अगर आपका टीवी पर एक्टिवेट नहीं होता है तो आपको एक्टिवेट टीवी पर अगें क्लिक करنا है इसमें जाके और जो कोड दिखाई दे रहा है उसे वापेज डाल देना है ठीक है? तो दुवारा से कोड मैंने बहुत देड़ बार डाला इसलिए एक्टिवेट नहीं हुआ है तो क्या है कोड एफ एक गल्थ प्रेस हो जा रहा है मुझसे एफ ए एफ बी ए बी ठीक है और हम यहां से एक्टिवेट करेंगे तुरंत तो आप देखेंगे यहां हमारा टीवी कनेक्ट होके सक्सेस्वली तो हम यहां से चूज कर लेंगे अपने यूसर को तो आनन इस दा यूसर दैट इस माई नेम ज़स्ट चूज इट और नाओ यू प्ले एनी ओफ दा एपिसोड तो यह तो सारे सब्सक्रिशन वाले है शो पर जाते हम और यहां से हम किसी एपिसोड को पिली करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं यहां हमारे एपिसोड रनोने स्टार्ट हो जाएंगे अच्छोड आपको मेक्शू करना है जो आपका प्ली कोड है वो ज्यादा ओड ना हो जाए ठीक है और आपके सारे एपिसोड रनोने श्टार्ट हो जाएंगे ठीक है so yeah that's how you can activate G5 on Android TV I hope you like it and thanks for watching since the next video till then bye-bye